नमस्कार, मॉर्निंग Bulletin में आपका स्वागत है। मैं आपके साथ हूँ पूजा। आज इस Bulletin में बात होगी पंचायत चुनाव से पहले बिहार में खूनी खेल, छपरा में वार्ड सदस्य की गोली मारकर हत्या, गुस्साई भीड़ ने पुलिस जीप फूकी। मोतिहारी में Bharat Finance और समस्तीपुर में SBI की शाखा से लूट। पटना में बेखौफ बदमाशों की करतूत, नाबालिग बेटी के साथ छेड़खानी का विरोध करने पर मां की गोली मारकर हत्या। पटना में ऑटो से सफर करना हुआ महंगा, किराए में 10 से 30% तक हुई वृद्धि। आखिर में बीपीएससी बाल विकास परियोजना पदाधिकारी प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा के आवेदन आमंत्रित, 5 मार्च से कर सकेंगे अप्लाई। तमाम बड़ी खबरों से पहले एक नजर सुर्खियों पर। समस्तीपुर रेल मंडल में शुक्रवार से पूर्व मध्य रेलवे चलाएगा 10 जोड़ी स्पेशल पैसेंजर ट्रेन। बिजली बिल की वसूली के लिए लक्ष्य तय, बकायेदारों के घर पहुंचेगी कंपनी। बिहार पंचायत चुनाव हर चरण में अलग आचार संहिता, जिस जिले में होगा चुनाव वहीं लगेगा मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट, विकास कार्यों में नहीं होगी रुकावट। और सुर्खियों के बाद बात करेंगे आज की सबसे बड़ी खबर की। छपरा शहर में वार्ड सदस्य की हत्या के बाद बुधवार को जमकर बवाल हुआ। बनियापुर थाना क्षेत्र के हंसराजपुर में मंगलवार की रात वार्ड सदस्य की हत्या कर दी गई। जिसकी हत्या की गई उसने मुखिया पद के लिए चुनाव लड़ने की घोषणा की थी। सूचना मिलने के बाद मौके पर पहुंची को भारी विरोध का सामना करना पड़ा। आक्रोशित भीड़ ने जलालपुर पुलिस की गाड़ी में आग लगा दी। मौके पर पहुंची डीएसपी की गाड़ी को भी पलट दिया। मोतिहारी जिले में मधुबन में अपराधियों ने Bharat Finance इंक्लूजन की शाखा से 11 लाख रुपए लूट लिए। वहीं दूसरी ओर समस्तीपुर जिले में भारतीय स्टेट बैंक की शाखा में 5,30,000 रुपए की लूट हो गई। पुलिस दोनों मामले में पूछताछ और लुटेरे को पकड़ने के लिए छापेमारी कर रही है। पटना जिले में बेटी के साथ छेड़खानी का विरोध करने पर बदमाशों ने एक महिला की गोली मारकर हत्या कर दी। ये वारदात फतुआ इलाके की है। सूचना मिलने के बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। वहीं इस मामले में पुलिस ने 3 संदिग्धों को हिरासत में लिया है और उनसे पूछताछ कर रही है। राजधानी पटना में ऑटो पर सवारी महंगी हो गई है। ऑटो चालक संघों ने बुधवार से 3 रूटों को छोड़ ज्यादातर रूटों का ऑटो किराया 10 से 30% बढ़ा दिया है। डीजल का दाम लगातार बढ़ने के बाद ऑटो चालकों ने यह निर्णय लिया है। पटना के Beur जेल में बुधवार सुबह डीएम के नेतृत्व में छापेमारी की गई। खबरों की माने तो ट्रांसपोर्टर सत्येंद्र सिंह हत्याकांड के आरोपी पूर्व विधायक विजय कृष्ण के पास से मोबाइल, सिम कार्ड और लाल डायरी मिली है। इस डायरी में दर्जनों लोगों के नंबर है। इसके अलावा 5 बैंक अकाउंट की जानकारी भी मिली है। इस मामले को लेकर पूर्व विधायक विजय कृष्ण के खिलाफ बेऊर थाने में केस दर्ज कर लिया गया है। मिलते हैं छोटे से ब्रेक के बाद।
मॉर्निंग Bulletin में फिर से आपका स्वागत है। मुजफ्फरपुर शेल्टर होम केस के मुख्य आरोपी ब्रजेश ठाकुर की 1.45 करोड़ रुपए की अचल संपत्ति को ईडी ने अपने कब्जे में ले लिया है। ईडी ने इस संबंध में बताया कि कब्जे में ली गई संपत्ति दिल्ली के पालम इलाके में है और ब्रजेश ठाकुर की पत्नी आशा के नाम पर है। समस्तीपुर रेल मंडल में 5 मार्च से 10 जोड़ी डेमो एक्सप्रेस स्पेशल ट्रेनों का परिचालन किया जाएगा। खबरों की माने तो इन ट्रेनों में यात्रा के लिए मेल, एक्सप्रेस व अनारक्षित यात्रा टिकट लेना होगा। साथ ही यात्रा के दौरान कोविड-19 के संबंध में केंद्र व राज्य सरकार द्वारा जारी दिशा निर्देशों का पालन भी अनिवार्य है। बिजली बिल नहीं देने वालों से बिल वसूली के लिए कंपनी बकायेदारों के घर जाएगी। लोगों पर कार्रवाई के बदले कंपनी का लक्ष्य है कि वह अधिक से अधिक बिल की वसूली कर ले। इसके लिए कंपनी ने एजेंसियों को लक्ष्य तय कर दिया है। कंपनी की कोशिश है कि वह बिल वसूल कर नुकसान कम करे ताकि लोगों को निर्बाध बिजली देने में परेशानी नहीं हो। बिहार पंचायत चुनाव 2021 कई मायनों में खास होने वाला है। राज्य में पहली बार पंचायत चुनाव ईवीएम से होने जा रहे हैं। इस बार के पंचायत चुनाव में पहली बार चरणवार आदर्श आचार संहिता लागू होगी। 10 चरणों में होने वाले पंचायत चुनाव में जिस चरण में जिन जिलों में चुनाव होगा उस चरण में केवल उन्हीं जिलों में मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट यानी आदर्श आचार संहिता लागू होगी। बिहार लोक सेवा आयोग ने बाल विकास परियोजना पदाधिकारी प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा के पद पर भरने के लिए आवेदन आमंत्रित किए हैं। कुल 55 पदों के लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया है। जो उम्मीदवार आवेदन करना चाहते हैं वो बिहार लोक सेवा आयोग की आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। उम्मीदवार 5 मार्च से ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। 1 अप्रैल 2021 आवेदन करने की आखिरी तारीख है। Bihartics के मॉर्निंग Bulletin में सिर्फ इतना ही। देखते रहिए Bihartics. नमस्कार।